How to fix OnePlus 9R camera and flashlight not working problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने वन प्लस के डिवाइस में camera and flash light problem solve कैसे कर सकते हैं। अगर दोस्तों दोनों ही काम नहीं कर रहा है तो दोस्तों आप अगर फ्लैश लाइट जला के कैमरा क्लिक करना चाहोगे तो आप वो चीज़ कर नहीं पाओगे, ठीक है। तो क्या सॉल्यूशन करना है, कैसे आपका Problem Solved होगा, ये मैं आपको इस वीडियो पे बताऊंगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो आपको प्रॉब्लम हो रहा है उसको सॉल्व करने के लिए सबसे बेहतर सॉल्यूशन मोबाइल को रिस्टार्ट करके देखिए। अगर सॉल्व हो जाता है ठीक है, अगर नहीं होते तो जाइए दोस्तों अपने मोबाइल के सेटिंग पर, स्क्रॉल डाउन कीजिए, ऐप्स एंड नोटिफिकेशन पे जाइए, सी ऑल ऐप्स पर क्लिक करें और कैमरा पे जाइए, स्टोरेज एंड कैश पर जाके अपना क्लियर स्टोरेज पर क्लिक कीजिए, ठीक है। क्लियर स्टोरेज पर क्लिक करके ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद आपको बैक करना है और इसका सारे परमिशन चेक करना है। और दोस्तों ये कंफर्म कीजिए कि आपका फ्लैश लाइट काम करे या नहीं कर रहे हैं। कभी कभार क्या होता है, फ्लैश लाइट तो जल जाते हैं लेकिन सिर्फ कैमरा पे काम नहीं करते, ठीक है। तो ये सॉल्यूशन आप यहाँ पे कर सकते हैं सबसे पहले। और उसके बाद स्टोरेज में जाए, फ्री अप स्पेस का ऑप्शन है, इसमें टैप कीजिए, आपके मोबाइल कैश वगैरह क्लीन हो जाएगा। मोबाइल पे अगर कोई ऐसा बैड एप्लीकेशन आपने इंस्टॉल किया है तो डिलीट कीजिए, ठीक है। बैड एप्लीकेशन वो एप्लीकेशन होते हैं जो आप कोई भी अननोन वेबसाइट से इंस्टॉल करते हैं, तो उनको डिलीट करना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद दोस्तों क्या करना है आपको, मोबाइल को सेफ मोड पे रिबूट कीजिए, ठीक है। मोबाइल को सेफ मोड पे रिबूट कीजिए, लेकिन सेफ मोड पे रिबूट करने से पहले जाके देखिए अपने कैमरा के अंदर पे आपका फ्लैश काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, ठीक है। अगर काम कर जाता है ठीक है, अगर अभी भी आपको प्रॉब्लम आ रहा है, कोई भी Problem Solved नहीं हुआ है, तो पावर बटन पे दबा के रखिए जब तक कि आपको ये ऑप्शन ना मिले। उसके बाद पावर ऑफ के बटन पे दो सेकेंड टैप करके रखिए, ओके कर दीजिए और इससे आपके मोबाइल पावर ऑफ हो जाएगा, यानी कि सेफ मोड पे रिबूट हो जाएगा। जब ऑन होगा तब दोबारा से कोशिश करके देखिए, Problem Solved हो चुका होगा। अगर इससे Problem Solved हो जाता है ठीक है, अगर Problem Solved नहीं होते तो आप प्ले स्टोर में जाके कोई भी Flashlight app download करके फ्लैश लाइट को जलाने की कोशिश करें, या फिर कोई कैमरा ऐप जो है उसको इंस्टॉल करें, ठीक है। कोई कैमरा ऐप को इंस्टॉल कीजिए और उससे आप यूज़ करके देखिए तो वो बेहतर हो सकते हैं आपके लिए, ठीक है। तो आप ये एडिशनल कुछ सॉल्यूशंस आप कर सकते हैं, ठीक है, कुछ एप्लीकेशन, थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस लेके, वो भी प्ले स्टोर से। अगर आप ये करना चाहे कर सकते हैं, अगर नहीं करना है आगे सॉल्यूशन करना है तो कीजिए। उसके लिए आपको नेक्स्ट सॉल्यूशन यहाँ पे फॉलो करना है। नेक्स्ट पे आपको क्या करना है, सेटिंग पर जाना है, स्क्रॉल डाउन करना है, सिस्टम पर क्लिक करना है और सिस्टम अपडेट पर क्लिक करके सिस्टम को अपडेट करना है। जब सॉफ्टवेयर अपडेट होगा दोस्तों आपका Problem Solved हो जाएगा। सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद Problem Solved होना कंफर्म है, लेकिन बाय एनी चांस अगर सॉल्व ना हो तब आपको क्या करना है, रीसेट ऑप्शन सेलेक्ट करना है, इरेज ऑल डेटा पे क्लिक करना है, इरेज ऑल डेटा पे क्लिक करके मोबाइल पासवर्ड देके फैक्ट्री डेटा रीसेट कर देना है। जैसे ही आप फैक्ट्री डेटा रीसेट करोगे आपका Problem Solved हो जाएगा, ठीक है। तो कैमरा एंड फ्लैश लाइट का दोनों ही प्रॉब्लम यहाँ पे आपको हुआ है, तो दोनों का सॉल्यूशन यहाँ पे हो जाएगा। तो इस तरीके से आप प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। अगर कुछ भी प्रॉब्लम हो जाए तो आप हमें बता सकते हैं comment सेक्शन पे, Twitter पे फॉलो करके बता सकते हैं, या फिर आपको स्क्रीन पे व्हाट्सएप का कंटेक्ट भी दिख जाएगा। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.